असलाम अलेकुम मेरा नाम है अवैसक्रम और मैं बात कर रहा हूं आप से उनिवेस्टीज़ पेइड.com की तरफ से आज हम जिस कंट्री के बारें बात करेंगे वह है टर्की टर्की का स्टूडेंट वीजा वहां कैसे अपलाई कर सकते हैं एक्सेटरा जैसा कि आपको बता है टर्की और पाकिस्टान के रिलेशनशिप शुरू से बहुत अच्छे रहे हैं और आजकल रिलेशनशिप और भी ज्यादा स्ट्रॉंग है तो और जिस जिसके वह जैसे टर्की ने जो है क्या बाकी कांट्री उय्टिज की तरह मार्च और सेप्टेमबर मार्च में इस लए संधिन ऑगी है जाता है और आप जाने के लिए रेडी हो जाते हैं स्कॉलर्शिप्स में तर्की दो तरह की स्कॉलर्शिप्स प्रवाइड कर रहा है फुली फंडेट और पार्शल स्कॉलर्शिप्स फुली फंडेट जिसमें तर्की आपको तमाव फैसलिटेट करता है जिसमें आता है आपका तुशन फीज्ट डोमिट्री स्टैप्मेंट एक्सेटरा और पार्शल में इनमें से कुछ फैसलिटीज होती है तुशन फीजब करते हैं और आपको लिविंग अलांस नहीं मिलता इस तरह जो है एए पार्शल हो जाती है जो पार्शल स्कॉलरशिप है इस में युनिवेस्टी का जो फी स्ट्रक्चर है वो अरांड 1000 डालर से 2000 डालर के दर्मियान होता है और इसको आप दो स्टेप्स में पे कर सकते हैं फर्स्ट जब आपका एड्मिशन होता है 50 परसंट आ के बाद वहाँ पे करते हैं और एक जो प्लस पॉइंट है टर्की के हवाले से वो यही के यहां भी किसी उनिवेस्ट्री में नॉर्मली आयल्स की जुरूरत नहीं है तो पाकिस्तानी स्टुडेंट्स के लिए जो बड़ी मुश्किल है इन्होंने भी सॉल्व की हुई है तो अब मैं आपको बताता हूं रिक्वाइर्मेंट्स क्या है एक तो आपके पास सबसे पहली बात बैंक स्टेट्मेंट की जुरूरत है और बाकी डाकुमेंट्स जो आते हैं उसमें पासपोर्ट पिक्चर्ज और आप जिस भी कैटेगरी के लिए मास्टर्स पीएडी बै मैट्रिक से लेके आपकी जो लेटेस्ट डिगरी है ओनवर्स तमाम जो है उसकी ट्रांस्क्रिप्ट और डिग्री जो है वो आपको प्रवाइड करना होती है इसके इलावा एक सॉलेड स्टडी प्लैन जिसमें आप बताते हैं कि आप किस तरह जो है अपनी स्टडी को कंट गयेंग्लिश प्रफिशन सीलेडर जिसकी बनियात पर आप यह करते हैं और आप नहीं की आप पास इसमझें तो अप्लाइड करने में आप हमसे contact कर सकते हैं हम आपकी मदद करेंगे आपके documents की free assessment करेंगे तो इसमें जो सेकंड step आता है तर्की के admission में जब आप apply करते हैं खुद apply कर सकते हैं किसी भी या हमारे तुरूए apply कर सकते हैं तो जब आपका admission हो जाता है तो भीराता है visa process visa process में आपको जीन डॉक्रमेंट्स की जुरूरत है वो मैं अभी आपको बता देता हूं सबसे पहले पास्पोर्ट विच सिक्स मंथ वैलिडिटी जिसमें छे महीने उसकी वैलिडिटी रहती हो मिनिमम और दो से चार पेज एंपिटी हो ताके विजा स्टेंप किया जा सके पिक्चर्स स्टेक्मेंट एंटीय और टक्स रिटर्स ढिटेएल्स मंति हैं अगर तो ऑक क्उंण की जो स्टेुटमेंट है आपके नाम पर है फिर तो वेल a यंड गुड्र वैंड और। अगर यहीं स्टेटमेंट और elders में नाम या भाई है नाम की हैं ऑपिर आपको बना नOpen पह़े जो आपका जो है स्पांसर होता है उसके नाम की आपको जाने से पहले अमबैसी में जाने से पहले आपको एक काम और करना होता है वो होती है अपने होटल बुकिंग करवानी होती है और टिकेट जो है वो भी बुक करवानी होती है सारी जो है ये डाकुमेंट्स रिक्वायर हो होप आप समझ गए होगे कि टर्की में अप्लाई कैसे करना है इनके लिए किस किस डॉकमेंट की जरूरत है तो यह आप खुद सारा कुछ कर सकते हैं अगर in case आप को still कोई problem आ रहा है तो आप हमसे राता कर सकते हैं स्क्रीन पर आप हमारे नमबर देख सकते हैं आप डारेक्ट कॉल कर सकते हैं या इस पर what's app भी कर सकते हैं ताके हम आप को further guide कर सकें कि आपके document की assessment कर सकें और आपको बताएं किए निवर्स्टी में अपलाई कर सकते हैं शुक्रिया झाल सि्थार्ण